तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Target Board में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे 2019 में पूछे गए संस्कृत के क्वेश्चन पेपर को, यानी bihar board के 2019 के एग्जाम में संस्कृत सब्जेक्ट में जितने सारे भी क्वेश्चन पूछे गए थे, हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन हम आपको बताएंगे, हर एक प्रश्न का उत्तर बताएंगे, बहुत ही सरल भाषा में, बहुत ही बारीकी से समझा करके बताएंगे। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। हर एक वर्ष प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पिछले वर्ष के क्वेश्चन से हर एक वर्ष क्वेश्चन उठाए जाते हैं। तो चलिए हम लोग पहले नंबर क्वेश्चन से देखेंगे और एक एक क्वेश्चन का आंसर हम आपको बताएंगे, बहुत ही सरल भाषा में समझा करके बताएंगे। तो चलिए इसके साथ ही हम आपको बता दें कि 2020 के सारे सब्जेक्ट का क्वेश्चन हम आपको सॉल्व करा दिए हैं। 2019 का भी अगर संस्कृत आज हम करवा देते हैं तो 2019 का भी हर एक सब्जेक्ट का सोल्यूशन हम आपको करवा देंगे। इसके बाद आगे 2018, 2017 का भी कंप्लीट कराएंगे। इसलिए जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, और साथ में बेल आइकन दबा करके नोटिफिकेशन को ऑल पर भी कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग पहले नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है, हम लोग यहाँ से देखेंगे। देखिए पहले नंबर क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच गए। तो पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है, महान से भी महान क्या है। संस्कृत के पहले नंबर चैप्टर में आप लोग पढ़े होंगे, महतो महियान का, महान से भी महान क्या है। तो महान से भी महान क्या है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? महान से भी महान आत्मा है। यदि आप लोग क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो नीचे लाइव चैट या कमेंट में एक एक करके बताते चलिएगा। तो महान से महान क्या है? आत्मा है। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन, यह संपूर्ण संसार किसके द्वारा अनुशासित है? बताइए दूसरा नंबर, यह संपूर्ण संसार किसके द्वारा अनुशासित है? आत्मा के द्वारा, कि साहित्य के द्वारा, कि परमात्मा के द्वारा, कि इनमें से कोई नहीं? दूसरा का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, यह संपूर्ण संसार परमात्मा के द्वारा अनुशासित है, भगवान के द्वारा अनुशासित है। तो भगवान को परमात्मा बोला जाता है, तो यह संपूर्ण संसार भगवान के द्वारा या फिर परमात्मा के द्वारा अनुशासित है। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है, परिभूत पुरंदर स्थानम की संज्ञा किसे दी गई है? ठीक है, परिभूत पुरंदर स्थानम की संज्ञा किसे दी गई है? तो आप पाटलिपुत्र वैभवम वाले चैप्टर में पढ़े होंगे कि परिभूत पुरंदर स्थानम की संज्ञा पाटलिपुत्र नगर यानी कि पटना नगर को ही दिया गया है। तीसरा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान कहाँ है? बताइए। कुल 50 क्वेश्चन हम आपको इस चैप्टर में बताएंगे, यानी कि 2019 के संस्कृत के परीक्षा में 50 क्वेश्चन पूछा गया था, पचासों क्वेश्चन का सोल्यूशन हम आपको बताएंगे। तो बताइए गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल पाटलिपुत्र यानी कि पटना में है, पटना साहिब जिसको बोलते हैं, पटना सिटी जिसको बोलते हैं। तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? पाटलिपुत्र में है। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, यूनान का राजदूत कौन था? बताइए यूनान का राजदूत कौन था? मेगास्थनीज था कि ह्वेनसांग था कि फाह्यान था कि इत्सिंग था? बताइए पांचवा का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, यूनान का राजदूत मेगास्थनीज था, पांचवा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए छठा नंबर क्वेश्चन से हम लोग देखेंगे, स्थिति सौकर्य मूला ही खाली स्थान के न धावंती जंतवः।
यह पाठ किस से संकलित किया गया है? यह जो उक्ति है, यह जो लाइन है, वह किस पाठ से संकलित किया गया है? स्थिति सौकर्य मूला ही खाली स्थान के न धावंती जंतव। तो ध्यान रखिएगा, यह पाठ अलस्य कथा से लिया गया है। यह उक्ति जो है, यह पंक्ति जो है, यह अलस्य कथा से लिया गया है। छठा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। हर एक क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। एक एक क्वेश्चन को आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान से देखिएगा, दिमाग को कंसंट्रेट रख करके, क्योंकि दिमाग अगर इधर उधर रहेगा, ज़्यादा चैटिंग करने पर रहेगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए चैटिंग कम और यहाँ पर ध्यान ज़्यादा देना है। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन, याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते हैं? सबसे पहले आप लोग यहाँ से एक क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, याज्ञवल्क्य की पत्नी का क्या नाम था? मैत्रेयी नाम था। यह क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो बताइए, याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते हैं? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को आत्मतत्व की शिक्षा देते हैं। आत्मतत्व की शिक्षा देते हैं। सी नंबर ऑप्शन सही होगा। याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी को आत्मतत्व की शिक्षा देते हैं। सी नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन, विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी? बताइए, विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, विजय भट्टारिका चंद्रादित्य की पत्नी थी। ठीक है, चंद्रादित्य की पत्नी थी विजय भट्टारिका, ध्यान रखिएगा। आठवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पंडिता क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? नौवां नंबर क्वेश्चन है, पंडिता क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। पंडिता क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता महात्मा गांधी के दर्शन के द्वारा प्रभावित है। नौवां का कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप लोग शुरू से लेकर के अंत तक एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते रहिएगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है, किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं? बताइए कौन से देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं? जितने सारे भी क्वेश्चन है पहले हम आपको रिवाइज करवा चुके हैं, सारे रिवाइज क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं होना चाहिए। तो बताइए दसवां नंबर क्वेश्चन, किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, भारत देश में। भारत देश में ही देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं। दसवां का ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अंतिम शिक्षा संस्कार का नाम क्या है? ग्यारह नंबर क्वेश्चन, अंतिम शिक्षा संस्कार का नाम क्या है? बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा, अंतिम शिक्षा संस्कार का नाम समापवर्तनम है। ग्यारह का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अंतिम शिक्षा संस्कार का नाम क्या है? समापवर्तनम है। बिल्कुल आप लोग ध्यान से आंसर दीजिएगा और लास्ट में जरूर बताइएगा कि कितना आंसर सही हुआ है। बारह नंबर क्वेश्चन, प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहते थे? यानी कि बहुत समय पहले प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था? जिस प्रकार से अभी आप लोग जानते होंगे शिष्य को छात्र कहा जाता है, विद्यार्थी कहा जाता है, अंग्रेजी में स्टूडेंट कहा जाता है, उसी प्रकार से पहले शिष्य को क्या कहा जाता था? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, पहले शिष्य को क्या कहा जाता था? ब्रह्मचारी कहा जाता था। बी नंबर ऑप्शन सही होगा, पहले शिष्य को ब्रह्मचारी कहा जाता था।
चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन, विवाह संस्कार के अंतर्गत क्या नहीं आता है? बताइए तेरह नंबर, विवाह संस्कार के अंतर्गत क्या नहीं आता है? बताइए तेरह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा तेरह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए विवाह में क्या होता है, कन्यादान होता है, सी नंबर हो जाएगा, सिंदूरदान भी होता है, वागदान भी होता है, लेकिन गोदान नहीं होता है। ए नंबर ऑप्शन ही इसका सही हो जाएगा। तो आप लोग ध्यान रखिएगा विवाह संस्कार में गोदान नहीं आता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, काफी आसान क्वेश्चन है, बिना बुलाए कौन आता है? बिना बुलाए कौन आता है? तो देखिए सज्जन तो कभी नहीं आ सकता है बिना बुलाए, दुर्जन भी नहीं आ सकता है, मूर्ख व्यक्ति ही बिना बुलाए कहीं भी जा सकता है। चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, उधोगिनम पुरुष सिंह मुपैती लक्ष्मी, यह उक्ति किस पाठ से संकलित है? पाठ का नाम बताना है कि उधोगिनम पुरुष सिंह मुपैती लक्ष्मी, यह उक्ति जो है, यह लाइन जो है वह किस पाठ से संकलित है? बताइए पंद्रह का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यह वाला जो लाइन है आप लोग देखिएगा, कर्मवीर कथा से संकलित किया गया है, मतलब कि कर्मवीर कथा में यह वाला पंक्ति आपको मिल जाएगा। पंद्रह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन, कर्मवीर राम प्रवेश राम के परिवार के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? यानी कि राम प्रवेश राम के परिवार में कुल कितने सदस्य रहते थे? राम प्रवेश राम के परिवारों की कुल संख्या कितनी थी? सोलह का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा उसके परिवार में कुल चार सदस्य थे। सोलह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। राम प्रवेश राम के परिवार में चार सदस्य थे। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था बताइए? 1822 में कि 1826 में कि 1824 में कि 1828 में? कौन सा ऑप्शन सही होगा सत्रह नंबर का? तो आप लोग ध्यान रखिएगा सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। 1824 ईस्वी में स्वामी दयानंद का जन्म हुआ था, 1824 ईस्वी में। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुजरात प्रदेश स्थित टंकरा ग्राम किसका जन्मस्थल है? यानी कि गुजरात प्रदेश में टंकरा ग्राम में किसका जन्म हुआ था? टंकरा ग्राम किसका जन्मस्थल है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा टंकरा ग्राम में स्वामी दयानंद का ही जन्म हुआ था। अठारह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। गुजरात प्रदेश के टंकरा ग्राम में स्वामी दयानंद का जन्म हुआ था। अब चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, दरिद्रान्भर कौन्तेय मां निरुजस्य किमौषधे, जो यह पद लिखा हुआ है यह किस पाठ से संकलित है? यह जो पंक्ति आप लोग देख रहे हैं दरिद्रान्भर कौन्तेय मां निरुजस्य किमौषधे, यह पद जो है वो व्याघ्र पथित कथा में दिया हुआ है। आप लोग देख लीजिएगा उन्हें इसका ए नंबर ऑप्शन सही होगा। दरिद्रान्भर कौन्तेय मां निरुजस्य किमौषधे, यह पद जो है वह व्याघ्र पथित कथा में दिया हुआ है। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन, महतराम भिक्षा याचे यह किसकी युक्ति है? बताइए। महतराम भिक्षा याचे यह किसकी युक्ति है, यह किसका कथन है? तो यह शक्र की युक्ति है। ध्यान रखिएगा बीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी नंबर ऑप्शन, महतराम भिक्षा याचे यह शक्र की युक्ति है।
चलिए अगला नंबर क्वेश्चन इक्कीस नंबर, बैरेन बैरस्य शमनम असंभवम, यह किसकी युक्ति है? यह कथन किसका है बताइए। बैरेन बैरस्य शमनम असंभवम, यह युक्ति किसका है? इक्कीस नंबर क्वेश्चन बताइए, सही जवाब कौन सा होगा? तो ध्यान रखिएगा यह महात्मा बुद्ध की युक्ति है, यह महात्मा बुद्ध का कथन है कि वैरेन वैरस्य शमनम असंभवम। इक्कीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन, शास्त्र किसके लिए कर्तव्य और अकर्तव्य का विधान करते हैं बताइए। शास्त्र किसके लिए कर्तव्य और अकर्तव्य का विधान करते हैं? तो दानव के लिए और पशु के लिए तो कभी नहीं शास्त्र है, उसके लिए चाहे तो छात्र होगा ले और चाहे तो फिर मानव होगा। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, छात्र को शास्त्र से कोई लेना देना नहीं होता है, इसलिए शास्त्र किसके लिए हो जाएगा? तो मानव के लिए हो जाएगा। शास्त्र मानव के लिए कर्तव्य और अकर्तव्य का विधान करते हैं। चलिए तेईसवां नंबर क्वेश्चन, मीमांसा दर्शन के रचनाकार कौन है बताइए। जल्दी जल्दी से आप लोग नीचे लाइव चैट में एक एक क्वेश्चन का आंसर बताते चलिएगा। मीमांसा दर्शन के रचनाकार कौन है? तेईस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, मीमांसा दर्शन के रचनाकार जैमिनी है, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मीमांसा दर्शन के रचनाकार कौन है? जैमिनी हो जाएंगे। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, महर्षि यास्क द्वारा रचित ग्रंथ का नाम क्या है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चौबीस नंबर बताइए। महर्षि यास्क के द्वारा रचित ग्रंथ का नाम क्या है? चौबीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा उस ग्रंथ का नाम है निरुक्तम, ठीक है, चौबीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। महर्षि यास्क के द्वारा रचित ग्रंथ का नाम निरुक्तम हो जाएगा, चौबीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन, अनुच्छेद का संधि विच्छेद क्या होगा बताइए। संधि विच्छेद से क्वेश्चन, व्याकरण से क्वेश्चन है, बताइए अनुच्छेदम का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा बताइए। पच्चीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा पच्चीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, अनुजोड़ छेदम। अनुजोड़ छेदम से बनता है अनुच्छेदम, ठीक है, पच्चीस का ए नंबर ऑप्शन, अनुजोड़ छेदम अनुच्छेदम बनता है। चलिए छब्बीस नंबर, मनः जोड़ रंजनम की संधि क्या होगी? यहाँ पर संधि विच्छेद दिया हुआ है और आपसे संधि पूछा जा रहा है, तो बताइए छब्बीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? मनः जोड़ रंजनम की संधि क्या होगी? तो ध्यान रखिएगा मनः जोड़ रंजनम की संधि मनोरंजनम होता है, डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, मनः जोड़ रंजनम मनोरंजनम। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, बहुत बार हम आपको रिवाइज करवा चुके हैं। सत्ताईस नंबर, आ जोड़ एक के मेल से कौन सा नया वर्ण बनेगा बताइए। आ जोड़ एक के मेल से कौन सा नया वर्ण बनेगा? सत्ताईस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा आ जोड़ एक के मेल से नया शब्द ए बनता है, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आ जोड़ एक के मेल से कौन सा नया वर्ण बनेगा? तो ए बनेगा। चलिए अब अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, विद्यार्थी में कौन सी संधि है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताइए विद्यार्थी में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है कि आदि संधि है कि गुण संधि है कि वृद्धि संधि है? बताइए कौन सा जवाब सही होगा। विद्यार्थी में कौन सी संधि है? अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, तो ध्यान रखिएगा विद्यार्थी में दीर्घ संधि है, विद्यार्थी में दीर्घ संधि हो जाएगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, देशभक्ति का विग्रह क्या होगा बताइए। उनतीस नंबर, देशभक्ति का समास विग्रह यहाँ पर पूछा जा रहा है कि देशभक्ति का विग्रह क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा देशस्य भक्ति ही होता है, बी नंबर ऑप्शन। देशभक्ति का विग्रह देशस्य भक्ति होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है तीस, रमा च सीता च का समस्त पद क्या होगा? बताइए। रमा च सीता च का समस्त पद क्या होगा? बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा रमा सीते, रमा च सीता च का समस्त पद रमा सीते होता है, सी नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं इकतीस, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन है? बताइए आप लोग जल्दी से, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन है, कौन सा जवाब इसका सही होगा? तो ध्यान रखिएगा बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास के बारे में हम आपको बताए थे, बहुव्रीहि समास क्या होता है कि हम बोले कुछ और अर्थ कुछ और निकले। जैसे देखिए हम लंबोदर बोल रहे हैं तो लंबोदर बोल रहे हैं लेकिन अर्थ निकल रहा है कि गणेश भगवान को संबोधित किया जा रहा है, इसलिए बहुव्रीहि समास बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, लंबोदर। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, देह रक्षा में कौन सा समास है? देह रक्षा यदि हम लोग इसको तोड़ेंगे अलग अलग करेंगे तो क्या होगा? देह की रक्षा, बीच में आ गया कारक चिन्ह, और हम आपको बताए हैं कि अगर बीच में कारक चिन्ह आ जाए तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं तत्पुरुष समास। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, देह रक्षा तत्पुरुष समास है। चलिए तैतीस नंबर क्वेश्चन, भूवा प्रभव सूत्र का कौन सा उदाहरण हो जाएगा? बताइए। भूवा प्रभव सूत्र का उदाहरण बताइए। भूवा प्रभव सूत्र का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? हिमालयात गंगा प्रभति की सा हर्षात हर्षति की नेतार पदाया अस्प्रियंती की सीतारामेन स वनम गतवती। बताइए तैतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा भुव प्रभव का सूत्र हो जाएगा हिमालयात गंगा प्रभवती, हिमालयात गंगा प्रभवती भुव प्रभव सूत्र का उदाहरण हो जाएगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन, रुच धातु के योग में जिसे कोई वस्तु बहुत अधिक प्रिय लगता है उसके लिए चतुर्थी विभक्ति किस सूत्र से होती है? हम आपको बताए थे रुच्यार्था नाम प्रियमान है, ध्यान होगा आप लोग को। रुच धातु के योग में अगर किसी वस्तु को कोई अच्छा लग रहा है, किसी को कोई वस्तु अच्छा लग रहा है तो क्या उसमें लगता है? रुच्यार्था नाम प्रियमान, यानी कि बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चौंतीस का बी नंबर ऑप्शन रुच्यार्था नाम प्रियमान है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे पैंतीस नंबर, सह व्याघ्रात विभेति, यहाँ रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है? बताइए। सह व्याघ्रात विभेति, रेखांकित पद व्याघ्रात है, तो बताइए इसमें कौन सी विभक्ति लगा हुआ है? पैंतीस नंबर क्वेश्चन, तो इसमें पंचमी विभक्ति है, व्याघ्रात पंचमी विभक्ति में होता है। जिस प्रकार से आप लोग बालकात बोलते होंगे तो बालकात होता है, उसी प्रकार से व्याघ्र शब्द में व्याघ्रात होता है, लेकिन व्याघ्रात जो होता है वह पंचमी विभक्ति में आता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन, अंग विकार के अर्थ में कौन सी विभक्ति होती है? बताइए। अंग विकार के अर्थ में कौन सी विभक्ति होती है? द्वितीया होता है कि चतुर्थी की तृतीया की षष्ठी? बताइए कौन सा जवाब होगा छत्तीस नंबर क्वेश्चन का। तो, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, अंग विकार के अर्थ में तृतीया विभक्ति होता है। अंग विकार के अर्थ में कौन सी विभक्ति होता है? तो तृतीया विभक्ति होता है।
सैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कौन से शब्द में बी उपसर्ग लगेगा, बताइए। उपसर्ग किसी भी शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय किसी भी शब्द के बाद में लगता है, आप लोग को हम बहुत बहुत बार बता चुके हैं। तो बताइए कि किस शब्द में बी उपसर्ग लगेगा, बी उपसर्ग किस में लगेगा? तो ध्यान रखिएगा बी उपसर्ग बिहारा में लगेगा। सैंतीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा, विहारा में बी उपसर्ग लगा हुआ है। अब चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है अभिज्ञान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? अभिज्ञान शब्द में कौन सा उपसर्ग है, बताइए। अभिज्ञान है तो देखिए ज्ञान के पहले अभी लगा हुआ है, इसलिए इसमें अभी उपसर्ग होगा, क्योंकि उपसर्ग किसी भी शब्द के पहले लगता है। हम आपको बताए हैं तो अड़तीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अभिज्ञान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? अभी उपसर्ग है। चलिए उनचालीस नंबर, लभ धातु के लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप कौन सा होता है? पिछले टेस्ट में ही हम यह वाला क्वेश्चन आपको बताए थे। लभ धातु के लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप कौन सा होता है, बताइए कौन सा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा उनचालीस नंबर क्वेश्चन का। तो ध्यान रखिएगा लभ धातु के लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में पूछ रहा है तो लभते हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन। लभ धातु के लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लभते होता है। चलिए दस क्वेश्चन और शेष बच गए, हम लोग बारी बारी से देख लेंगे। चालीस नंबर क्वेश्चन, बताइए कि तिष्ठ किस लकार का रूप है? लट है कि लोट है कि लिरिट है कि विधिलिंग है? बताइए तिष्ठ किस लकार का रूप है? तो जल्दी से बताइए आप लोग कि तिष्ठ किस लकार का रूप है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो तिष्ठ है वह लोट लकार का रूप है, ठीक है। जो तिष्ठ शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है यह लोट लकार का रूप होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन, एधि किस धातु का रूप है? एधि किस धातु का रूप है, बताइए। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, एधि किस धातु का रूप होता है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा एधि अस धातु का रूप होता है। इकतालीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। एधि जो होता है वह अस धातु का रूप होता है, इकतालीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन, तस्मिन में कौन सी विभक्ति है? तस्मिन में कौन सी विभक्ति है, बताइए। बयालीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि तस्मिन में सप्तमी विभक्ति लगता है। बयालीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा कि जो तस्मिन शब्द लिखा हुआ है इसमें सप्तमी विभक्ति में होता है तस्मिन, आप लोग ध्यान रखिएगा। बयालीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अब तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, भवती किस सर्वनाम शब्द का रूप है, बताइए। तैंतालीस नंबर, भवती किस सर्वनाम शब्द का रूप है? तैंतालीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा भवती किसमें होता है? तो भवती भवत में होता है। भवती किस सर्वनाम शब्द का रूप है? तो भवती भवत सर्वनाम शब्द का रूप है। तैंतालीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौवालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। राजन शब्द के षष्ठी बहुवचन का रूप कौन सा है, बताइए। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के लिए है। बताइए राजन शब्द के षष्ठी बहुवचन का रूप क्या हो जाएगा? षष्ठी बहुवचन में पूछ रहा है राजन शब्द का रूप, तो बताइए चौवालीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो राजन शब्द के षष्ठी बहुवचन में क्या हो जाएगा? राज्ञाम हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन। राजन शब्द के षष्ठी बहुवचन में राज्ञाम हो जाएगा। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, बताइए कि पठ जोड़ कतवा से कौन सा शब्द बनेगा? पठ जोड़ कतवा, तो पठ जोड़ कतवा से क्या बनता है? पठितवा बनता है। पैंतालीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा, पठ जोड़ कतवा से पठितवा बनता है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है, आप लोग ध्यान रखिएगा।
चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन, प्रणम्य में कौन सा प्रत्यय है? देखिए प्रत्यय से क्वेश्चन आ गया, प्रत्यय किसी भी शब्द के बाद में लगता है, तो बताइए प्रणम्य में कौन सा प्रत्यय है? छियालीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा लेप प्रत्यय है। प्रणम्य में कौन सा प्रत्यय है? तो लेप प्रत्यय है, ध्यान रखिएगा छियालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, मानव में कौन सा तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है? मानव में कौन सा तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है? सैंतालीस नंबर क्वेश्चन बताइए, मानव में कौन सा तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा सैंतालीस का कौन सा जवाब सही होगा? बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मानव में अन्न तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है। कौन सा तद्धित प्रत्यय है? तो अन्न है, अ टवर्गी न और उसमें हलंत लग जाएगा, अन्न तद्धित प्रत्यय मानव में होगा, ध्यान रखिएगा सैंतालीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अड़तालीस, उनचास, पचास, तीन क्वेश्चन और शेष बच गए हैं। तो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुरु जोड़ इष्ठन से कौन सा शब्द बनेगा? गुरु जोड़ इष्ठन, गुरु जोड़ इष्ठन से कौन सा शब्द बनेगा बताइए। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, तो आप लोग ध्यान रखिएगा गरिष्ठ, गुरु जोड़ इष्ठन गरिष्ठा बनता है, ध्यान रखिएगा गुरु जोड़ इष्ठन से गरिष्ठा हो जाएगा। चलिए उनचास नंबर, साधक जोड़ टॉप से कौन सा शब्द बनेगा? साधक जोड़ टॉप, बताइए। पचास नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? साधक जोड़ टॉप से कौन सा शब्द बनेगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा साधक, साधक जोड़ टॉप से साधिका बनता है। उनचास का सी नंबर ऑप्शन, साधक जोड़ टॉप से साधिका बनता है। अब पचास और सबसे लास्ट क्वेश्चन, इंद्राणी में कौन सा स्त्री प्रत्यय लगा हुआ है बताइए। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इंद्राणी में कौन सा स्त्री प्रत्यय लगा हुआ है? लेकिन इस क्वेश्चन के पहले जो भी स्टूडेंट अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। चलिए इंद्राणी में कौन सा स्त्री प्रत्यय लगा हुआ है? तो इंद्राणी में ड़िप प्रत्यय लगा हुआ है, बी नंबर ऑप्शन। इंद्राणी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? तो ड़िप प्रत्यय है। तो कुल यही पचास क्वेश्चन था जो कि 2019 में संस्कृत के सब्जेक्ट में पूछा गया था। अब आप लोग बताइए कि 50 में से कितने क्वेश्चन का सही आंसर आप लोग बताए हैं। यदि आप लोग 2019 में एग्जाम देते हैं तो संस्कृत में आप लोग का कितना नंबर आता, आप लोग बताइए जल्दी से नीचे कमेंट कर करके। और यदि आप लोगों को क्लास अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कर दीजिए। अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक भी कर दीजिए। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले क्लास में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, हेल्पफुल वीडियो के साथ, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो चलिए तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।